चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो जो डायबिटीज़ पेशेंट लोग हैं उनके लिए है। तो दोस्तों हर एक घर में आज के समय में हर एक घर में एक डायबिटीज़ पेशेंट आपको ज़रूर मिलेगा, चाहे बूढ़े बाबा जी हों या, या घर के बड़े हों या घर की लेडीज हो, किसी ना किसी को तो डायबिटीज़ होती ही है हर एक घर में। तो दोस्तों आज मैं उन लोगों के लिए वीडियो ये लेकर के आई हूँ। और दोस्तों वो हमेशा खाने से वंचित रह, रहते हैं, जो कि आलू होता है। आलू तो सभी लोगों को पसंद होता है। तो डायबिटीज़ पेशेंट जो होते हैं वो हमेशा आलू से खाने, आलू को खाने से वंचित रहते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी आप कौन सा आलू खाएं और कौन सा ना खाएं। तो चलिए दोस्तों ये सारी बातें मैं आपको वीडियो के अंदर बताती हूँ। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और दोस्तों चैनल पर पहली बार है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों ये है आलू। अब आपको मैं बताऊंगी कि आलू आप ये किस तरीके से खा सकते हैं। और दोस्तों आप परेशान ना हो, मैं इसकी डिश भी बना के डालूंगी। अगर आपको डिश चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके बताइए, तो मैं इसकी डिश भी बना के डाल दूंगी। तो दोस्तों आप जो शुगर के पेशेंट हैं आपको इस साइज का आलू खाना चाहिए। दोस्तों जब आप सब्जी मंडी से आलू लेकर के आएँ तो बिल्कुल छोटे साइज का आलू लें, यानी कि एकदम से छोटा आलू आप खरीदें, ये छोटा आलू आप यूज करें। दोस्तों आप जब ये आलू खाएं तो आप पहले शुगर अपनी नाप लें। जब आप अपनी शुगर नापेंगे उसके बाद ये आलू खा के देखिए, इस साइज का आलू। दोस्तों इस आलू में शुगर बिल्कुल नहीं होता है। जो आप बड़े वाले आलू खाते हैं उनमें शुगर होता है, इनमें बिल्कुल शुगर नहीं होता है। तो दोस्तों आप इस साइज का आलू खा सकते हैं। और इससे छोटा भी साइज अगर आपको मिल जाए मार्केट में, यानी कि आपको मंडी में, सब्जी मंडी में, जैसे भी आप, आप आलू जहाँ से लाते होंगे, आपको वहाँ पर अगर इस साइज का आलू अगर मिल जाता है तो आप बेधड़क ले आइए अपने लिए। तो डायबिटीज वाले पेशेंट आप, आप परेशान हैरान कुछ भी ना हो। तो इस आलू की आप चाहें तो कच्ची सब्जी बना लें, यानी कच्चे आलू को काट के ऐसे ही डायरेक्ट सब्जी बना लें, या आप चाहें तो इसको उबाल के भी सब्जी बना सकते हैं, यानी कि आप सूखी सब्जी भी बना सकते हैं। आप बताइएगा, आप एक बार ज़रूर बताइए मुझे कमेंट्स बॉक्स में, मैं आपको इसकी रेसिपी उपलब्ध जरूर करवाऊंगी। तो दोस्तों आप डायबिटीज़ के पेशेंट आप परेशान ना हो। दोस्तों हमारे यहाँ एक लोग परिचित में है, उनको डायबिटीज़ है, वो यही छोटे साइज का आलू यूज करते हैं। ये नुस्खा बिल्कुल आजमाया हुआ है। और दोस्तों जो इंसुलिन लेते हैं, जो पेशेंट इंसुलिन लेते हैं, वो ये आलू बिल्कुल ना खाएं, उनके लिए ये आलू वर्जित है।
ये छोटा आलू उनको नुकसान करेगा जो इंसुलिन लेते हैं। जिनकी नॉर्मल डायबिटीज़ है या थोड़ी बहुत बड़ी रहती है वो आराम से खा सकते हैं, नो टेंशन दोस्तों। और दोस्तों आप प्लीज़ जो टहल रहे हैं वो आप टहलना ज़रूर स्टार्ट की, मतलब आप जो टहल रहे हैं आप टहलते रहिए। ऐसा नहीं है कि आलू खा लिया, सोच लिया आपने कि छोटा आलू खाया है तो चलो नहीं टहलेंगे, अपने ऐसे ही सही हो जाएगा, शुगर तो बढ़ेगी नहीं। आप टहलिएगा ज़रूर, जो आप जो रूटीन में जो टहल रहे हैं उसे आप ज़रूर टहलिएगा। तो दोस्तों आप इस आलू को खाइए और ज़िंदगी को आसान कीजिए। और दोस्तों मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो मेरा कैसा लगा है। दोस्तों आपने आलू खाया है तो आपकी डायबिटीज़ बढ़ी है या नहीं बढ़ी है। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।